हाई फ्रेंड्स वेलकम टू माई चैनल इस वीडियो में मैं आपको कोश्चेंड 12 के बी पार्ट समझाने जा रहा हूं तो आईए देखते हैं पहले में आने आपको बताया था कि ए पार्ट में भी कि जो वैल्यू के में फाइंड करना है उसको हम फिगर के बगल में लिखने तो आईए हैं इसको लिख देते हैं अब बाट जैड इक्वल टू फॉर्टी इससे बर्टीक्ल पोजिट आंगल कि वी ऑटी आई सी डवल लवाई वर्टीकल इकली ओड़ पी ओस आइटी ऑपोजिट एंगल वर्टीक्ल पोजिट आंगल को हमने इसका रीजन तो लिख द z की तो हम यहां पर लिख देंगे z की हमें वैल्यू मिर्फाइंड हो गई 40 तो अब हम करेंगे x की अब हम करते हैं let's find करेंगे और हम find करते हैं यह ना यह वो फाइंड होगा लीनियर पेर से आई हम यहां पर करते हैं किसे होगा लीनियर पेयर से लीनियर पेयर तो अब देखी लिए का सम होता है 180 में लिखना ही भूल गया तो हमें वाइड दिया ही नहीं है तो जैड के में फाइंड होगे थी 40 जैड के में फाइंड हो गई थी ना उपर 180 यहां पर लिखते हैं यहां पर प्लस में तो यहां चल लाएगा माइनस में माइनस में का 40 तो यहां पर आगे 100 इक्वल टू य तो य के में वाइड हो गई तो इसकी आगे 100 हम हम एक्स की फाइंड कर देंगे वहीं बचा है हमारे पास तब तो हम यहां पर लिखेंगे 40 प्लस में एक्स प्लस 25 इक्वल टू 180 लीनियर पेर देखें क्योंकि यह जो पूरा है वह एक ही लाइन पर 180 के एंगल डिए बंडरे पूरा ऐसा करके तो हम इसको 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 इ 25 प्लस एक्स इसएकल टू 180 पूर 5 इसको प्लस करेंगे अब अबल में 25 65 65 प्लस में एक्स इसकेल टू 180 यहां प्लस में यहां प्लस करेंगे नहीं होता तो यहां पे एक्स इसकेल टू 180 माइनस में 65 आप हम करेंगे 65 इसको एक हासिल दिया तैन 1517 16 11 15 एक्स तो यह भी हमारा कंप्लीट हो गया हमने इस वोले कोशेमियों कंप्लीट कर दिया अगर आपको यह समझ में नहीं आये आपको यह समय अधा कमेंट बोक्स में बताइए और इस वीडियो को जादे जादा लाइक कमेंट और शेयर करिए ताकि ऐसी वीडियो सब्सक्राइब करें ताकि ऐसी वीडियो मेरे चैनल की वीडियो आपको अबसे पहले मिल जाए